हेलो बच्चों तो कैसे हो आप लोग? यहाँ पर फाइनली कक्षा दसवीं वालों के लिए सामाजिक विज्ञान के, जी हाँ, इतिहास का चैप्टर टू लेके आ चुका हूँ। अध्याय दो यहाँ पर हम फिनिश करने वाले बच्चों, ठीक है। अध्याय एक मैंने इसलिए नहीं करवाया क्योंकि उसमें से सिर्फ दो नंबर के ऑब्जेक्टिव पूछे जाएँगे, ठीक है। वो आप ऑब्जेक्टिव पढ़ लेना, क्योंकि इतिहास का अध्याय टू में भारत में राष्ट्रवाद, इसमें से सात नंबर के कुल आएँगे, उसमें से चार नंबर का एक प्रश्न आपको देखने को मिलेगा। इन क्वेश्चन को पढ़ने के बाद आपका चार नंबर यहाँ पर हंड्रेड परसेंट फिक्स होने वाला है बच्चों। इन क्वेश्चन को पढ़ने के बाद दूसरे क्वेश्चन पढ़ने की ज़रूरत नहीं है बच्चों, ठीक है। यहाँ पर हम अर्धवार्षिक का सारा सिलेबस कंप्लीट करेंगे, धीरे धीरे करके अर्धवार्षिक हम कंप्लीट यहाँ पर कर लेंगे। धीरे धीरे करके अर्धवार्षिक का सारा चैप्टर जितने भी आ रहे हैं सारे फिनिश कर लेंगे, ठीक है। मैंने भूगोल में छः चैप्टर करवा दिए हैं, छः ही आपके अर्धवार्षिक में आएँगे, ठीक है। फिर इतिहास में मैं चार चैप्टर करवा दूंगा, इसी प्रकार सारे चैप्टर मैं फिनिश करवा दूंगा आपके, ठीक है। तो आइए शुरू करते हैं बच्चों। यहाँ पर पहला क्वेश्चन आता है बारदोली सत्याग्रह के बारे में बताना आपको, ठीक है। तो इसका सही आंसर देखो, 1928 में वल्लभ भाई पटेल ने गुजरात के बारदोली तालुका में किसान आंदोलन का नेतृत्व किया, जो कि भू राजस्व को बढ़ाने के खिलाफ था। वह बारदोली सत्याग्रह के नाम से जाना जाता है। यह आंदोलन वल्लभ भाई पटेल के समक्ष नेतृत्व के तहत सफल रहा। इस संघर्ष का प्रचार व्यापक रूप से हुआ और इससे भारत के कई हिस्सों में अत्यधिक सहानुभूति प्राप्त हुई। बस इतना सा आपको लिख देना है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखो, उपनिवेशों में राष्ट्रवाद के उदय की प्रक्रिया उपनिवेशवाद से जुड़ी हुई क्यों थी? तो आपको पॉइंट्स यहाँ पर कुछ ऐड करने हैं। तो पहला पॉइंट है, औपनिवेशिक शासकों के खिलाफ संघर्ष के दौरान लोग आपसी एकता को पहचानने लगे थे। दूसरा है, उत्पीड़न और दमन के साझा भाव ने विभिन्न समूहों को एक दूसरे से बांध दिया था। तीसरा पॉइंट है आपका, हर वर्ग और समूह पर उपनिषदों का प्रभाव एक जैसा था। लास्ट पॉइंट है आपका इसका, महात्मा गांधी ने या महात्मा गांधी के नेतृत्व में कांग्रेस ने इन समूहों को एकत्रित करके एक विशाल आंदोलन खड़ा किया। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका, भारत के लोग रोलेट एक्ट के विरुद्ध में क्यों थे? बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो, सरकार बिना मुकदमा चलाए किसी भी व्यक्ति को बंदी बना सकती थी, इस एक्ट में यह भी था। ऐसे व्यक्ति को जिस पर क्रांतिकारी होने का संदेह हो उन्हें नज़रबंद किया जा सकता था, ठीक है। इस एक्ट में यह भी लागू था। इसका तीसरा पॉइंट देखो, इस एक्ट में ब्रिटिश सरकार को यह अधिकार था कि वह किसी भी राजनीतिक आंदोलन का पूर्णतः खंडन कर सकते थे, ठीक है। ऐसे आंदोलन नहीं करने देते थे, वो आंदोलन को बिगाड़ देते थे। इस एक्ट में ये सारे चीज़ें शामिल थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका, पहले विश्व युद्ध ने भारत में राष्ट्रीय आंदोलन के विकास में किस प्रकार योगदान दिया? तो देख लीजिए यहाँ पर, 1914 में जब प्रथम विश्व युद्ध आरंभ हुआ तो ब्रिटिश सरकार ने भारत को भी इस युद्ध में सम्मिलित कर लिया। अमेरिकी राष्ट्रपति विल्सन तथा ब्रिटिश प्रधानमंत्री जॉर्ज लॉयड ने यह घोषणा की, यह युद्ध लोकतंत्र और राष्ट्रीय आत्मनिर्भर के अधिकार की रक्षा हेतु लड़ा जा रहा है। ठीक है, उन्होंने बताया। अतः भारतीय जनता को इसमें अपना पूर्ण सहयोग देना चाहिए। इस युद्ध ने राष्ट्रीयता की भावना को और अधिक जागृत किया। इस युद्ध के बाद भारत में भी स्वशासन की स्थापना की गई। इस प्रकार से इस युद्ध में काफ़ी योगदान हमारा रहा है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर आपका फाइव है। गांधी जी ने असहयोग आंदोलन को वापस लेने का फैसला क्यों लिया? तो इसका कारण क्या है? देखो, आंदोलन जिस समय तीव्र गति से चल रहा था उस समय ही एक दुर्घटना हो गई, जिसके कारण आंदोलन को वापस करना पड़ा। कौन सी दुर्घटना थी वो देखो, 5 फरवरी 1922 को गोरखपुर जिले में चोरा चोरी नामक गांव की उत्तेजित भीड़ ने पुलिस थाने में आग लगा दी। इस घटना के बाद गांधी जी को बहुत आघात पहुंचा और आंदोलन वापस लेना पड़ा। देखो यहाँ पर चोरा चोरी कांड भी यहाँ पर शामिल हो गया, ये क्वेश्चन भी हम आगे पढ़ने वाले हैं। नेक्स्ट देखते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए, जलियांवाला बाग हत्याकांड पर टिप्पणी आपको लिखनी है। देखो जलियांवाला बाग कैसे हुआ था, कैसे क्या हुआ था, पूरा इसमें डिटेल में पढ़ेंगे। देखो रोलेट अधिनियम मार्च उन्नीस सौ उन्नीस में लागू किया गया। इसके विरोध में पूरे देश में आवाज़ उठी। पंजाब में भी रोलेट एक्ट का विरोध किया। इस विरोध में पुलिस के हाथों दो क्रांतिकारी मारे गए या फिर पकड़े गए। ठीक है, यहाँ से ठीक है मारे गए। कौन कौन से वो क्रांतिकारी थे? डॉक्टर सत्यपाल और डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू। ठीक है, इन दोनों को गिरफ्तार किया गया। ठीक है, इनके विरुद्ध में 13 अप्रैल 1919 को जलियांवाला बाग में एक सभा आयोजित की गई। ठीक है, इनको छुड़ाने के लिए। जैसे ही सभा आरंभ हुई तो जनरल डायर ने बिना चेतावनी दिए उन पर गोलियां चलाना शुरू कर दी, जिसमें कई लोग मारे गए। इसी घटना को जलियांवाला बाग हत्याकांड हम कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, साइमन कमीशन पर टिप्पणी आपको लिखनी है। तो 1927 में ब्रिटिश सरकार ने सर जॉन साइमन की अध्यक्षता में सात सदस्यों का एक मिशन या कमीशन नियुक्त किया, जिनका कार्य भारत में संवैधानिक सुधार लाने के लिए रिपोर्ट तैयार करना था। इनका कार्य ये था। इस कमीशन का बहिष्कार इसलिए किया गया है कि इसमें एक भी भारतीय नहीं था, सारे विदेशी इसमें शामिल थे। जहां एक कमीशन जाता था, जहां ये कमीशन जाता था वहां नारे लग जाते थे, साइमन वापस जाओ। ठीक है, इतना सा आपको लिख देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आठ है आपका, सविनय अवज्ञा आंदोलन का वर्णन आपको यहाँ पर करना है। देखो, सन 1930 में लाहौर में हुए अधिवेशन में पूर्ण स्वाधीनता को अपना लक्ष्य घोषित किया और गांधी जी के नेतृत्व में सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ करने का निश्चय किया गया। इस आंदोलन की मुख्य जो बातें हैं उस पर हम चर्चा करेंगे।
पहला है जगह जगह कानून, यानी कि नमक कानून तोड़कर नमक बनाया गया, ठीक है। जनता सरकार को कर न दे, ये भी इसमें दिया गया। स्त्रियां शराब, अफीम और विदेशी कपड़े की दुकानों पर धरना दे। और एक और पॉइंट है इसमें, सरकारी कर्मचारी सरकारी नौकरियों को त्याग दे और विदेशी वस्त्रों को त्याग कर उन्हें जलाए जाए। ये सारे इस आंदोलन में सफल रहे। नेक्स्ट, चौरा चौरी हत्याकांड को आपको समझाना है। 5 फरवरी 1922 को गोरखपुर के निकट गांव चौरा चौरी नामक स्थान पर आंदोलनकारियों ने पुलिस थाने में आग लगा दी, जिससे कुछ सिपाही जलकर मर गए। गांधी जी ने इस घटना से बहुत दुखी हुए और उन्होंने इस घटना के चलते असहयोग आंदोलन वापस लेना पड़ा था, ठीक है। अपन ने आगे पढ़ा था उस क्वेश्चन में, इस घटना के कारण असहयोग आंदोलन को हमें वापस लेना पड़ा था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 10 है आपका लास्ट क्वेश्चन है इस चैप्टर का। देखो पूना पैक्ट क्या था स्पष्ट करो। तो ब्रिटिश सरकार ने अंबेडकर की मांग मान ली तो गांधी जी आमरण अनशन पर बैठ गए। उनका मत था कि दलितों के लिए अलग निर्वाचन क्षेत्रों की व्यवस्था से समाज में उनके एकीकरण की प्रक्रिया धीमी पड़ जाएगी। आखिरकार अंबेडकर ने गांधी जी की बात मान ली और सितंबर 1932 में पूना पैक्ट पर हस्ताक्षर कर दिए, ठीक है। अभी आप ये 10 क्वेश्चन याद कर लो, गारंटी बोल रहा हूँ, इससे बाहर क्वेश्चन आपका एक भी नहीं जाएगा, ठीक है बच्चों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही। थैंक यू बच्चों।